स्कूल में हमारे छात्रों का स्वागत है। सार्वजनिक और स्वतंत्र दोनों प्रकार के स्कूलों के सभी छात्रों की पढ़ाई मंगलवार 8 सितंबर से शुरू होगी। हम यहाँ आपकी और आपके परिवार की सहायता के लिए इस विषय में कुछ जानकारी दे रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्कूल स्केड्यूल्स के बारे में। किंडरगार्टन से कक्षा आठ के छात्र सप्ताह में पाँच दिन, सोमवार से शुक्रवार तक स्कूल जाएँगे। कक्षा नौ से बारह के छात्रों को अगर उनका स्कूल सुरक्षित दूरी पर रख सकेगा तो उनकी कक्षाएँ भी सप्ताह में पाँच दिन, सोमवार से शुक्रवार तक स्कूल में लगेंगी। इस विषय में कृपया अपने स्कूल की वेबसाइट देखें। विशेष ज़रूरतों वाले छात्रों को सप्ताह में पाँच दिन, सोमवार से शुक्रवार तक स्कूल जाने की अनुमति होगी। इसमें भाषा की ज़रूरतें शामिल हो सकती हैं। कृपया अपने स्कूल से जाँच लें। स्कूल के आरंभ और अंत का समय कोविड से पहले की तरह ही रहेगा। यदि अनिश्चित हैं तो कृपया स्कूल की वेबसाइट पर देखें या स्कूल के कार्यालय में टेलीफोन द्वारा संपर्क करें। माता पिताओं को स्कूल में प्रवेश के लिए प्रोत्साहित नहीं किया जा रहा है। स्कूल में प्रवेश और निकास की निगरानी की जाएगी। माता पिता और आगंतुकों को कार्यालय में संपर्क करना होगा। अब हम बात करेंगे रिमोट लर्निंग और होम स्कूलिंग की। रिमोट लर्निंग और होम स्कूलिंग अलग अलग हैं। होम स्कूलिंग का अर्थ है आप अपने बच्चों को स्वतंत्र रूप से पढ़ाई कराएँगे, जिसमें आपका अतिरिक्त काम और खर्च शामिल होगा। रिमोट लर्निंग में बच्चे स्कूल के कर्मचारियों के सहयोग से दूर से ही सीखते हैं। अब यदि कोई परिवार वर्ष के आरंभ में घर से पढ़ाई शुरू करता है और वर्ष के मध्य में स्कूल जाना चाहता है तो स्कूल को उन्हें वर्ष के मध्य में वापस स्वीकारना होगा। यह महत्वपूर्ण है कि यदि आपने रिमोट लर्निंग और होम स्कूलिंग को ठीक से नहीं समझा है और गलती से अपने बच्चे को रजिस्टर करा दिया है होम स्कूलिंग के लिए तो आप तुरंत अपने स्कूल से संपर्क करें। अब हम कोविड सुरक्षा उपायों के बारे में बातचीत करेंगे। शिक्षक और स्कूल के कर्मचारी पब्लिक हेल्थ ऑफिसर से ट्रेनिंग प्राप्त करेंगे। सुरक्षित रहने के लिए कृपया ध्यान दें कि अन्य लोगों से छः फीट या दो मीटर की दूरी पर रहें। इसे फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग कहा जाता है। सार्वजनिक स्थान के अंदर या अन्य लोगों के करीब होने पर मास्क पहनें। अपने हाथों को बार बार धोएँ। 20 सेकंड के लिए साबुन और पानी का उपयोग करें। लोगों से गले ना लगे, ना ही हाथ मिलाएँ।
दूसरों की व्यक्तिगत वस्तुओं का इस्तेमाल ना करें, जैसे भोजन, होठों की क्रीम, बालों का सामान, मास्क इत्यादि। इस वर्ष स्कूल में लॉकर का उपयोग नहीं किया जाएगा। अपनी नाक, मुंह और आंखों को छूने से बचें। आस्तीन या टिश्यू में खांसें और छींकें, फिर तुरंत अपने हाथ धो लें। यदि आपको कोविड लक्षण लग रहे हैं या आपने मैनिटोबा के बाहर यात्रा की है या फिर कोविड होने के संदेह वाले किसी व्यक्ति के आप संपर्क में आए हैं तो कृपया घर पर ही रहें और सबसे अलग रहें। अब लक्षणों की जांच और उससे संबंधित विषय पर बात करते हैं। माता-पिता हर दिन अपने बच्चों को स्कूल भेजने से पहले उनकी जांच करें और ये सुनिश्चित करें कि उन्हें कोविड के कोई संकेत या लक्षण ना हो, जैसे बुखार या ठंड लगना, खांसी या नाक बहना, सांस लेने में कठिनाई होना, मांसपेशियों में दर्द और थकान, मतली या उल्टी आना। यदि आपका बच्चा कोविड के लक्षणों का सामना कर रहा है तो उन्हें अपने घर पर ही रखना होगा। यदि आप उन्हें स्कूल भेजते हैं तो उन्हें घर भेज दिया जाएगा। यदि आपका बच्चा स्कूल में लक्षण विकसित करता है तो आपको तुरंत सूचित किया जाएगा और आपको उन्हें जल्द से जल्द लेने आना होगा। आपके उन्हें लेने आने तक उन्हें कक्षा तथा अन्य वर्ग से अलग रखा जाएगा। अब जानिए छात्रों के कोहोर्ट के विषय में। छात्रों को छोटे समूह में विभाजित किया जा सकता है, जिन्हें कोहोर्ट कहा जाता है। अलग अलग कोहोर्ट्स के बीच पाँच से चार मीटर की दूरी रखी जाएगी। कोहोर्ट के भीतर एक मीटर की दूरी अनुमित है, लेकिन छात्रों को अन्य कोहोर्ट्स के साथ मिश्रित होने की अनुमति नहीं है। कोहोर्ट्स अपने स्कूल आगमन और प्रस्थान के समय एक दूसरे के साथ अलग से रहेंगे। इसलिए ये महत्वपूर्ण है कि आप इस बात से अवगत हों कि आपके बच्चे को स्कूल में कब पहुंचना है और कब निकलना है। कोहोर्ट्स का दोपहर का भोजन और मध्यांतर एक साथ ही रहेगा। अब जानिए मास्क और सुरक्षा उपकरणों के विषय में। कक्षा चार तथा उसके ऊपर के छात्रों को स्कूल के अंदर मास्क पहनना होगा। यदि माता-पिता कहते हैं तो कक्षा चार के नीचे के छात्र भी मास्क पहन सकते हैं। कक्षा चार से बारह के सभी विद्यार्थियों को स्कूल में बसों में मास्क पहनना अनिवार्य है। बस चालकों को भी मास्क पहनना आवश्यक होगा।
अपने बच्चे को एक पुनः प्रयोग में लाने वाला मास्क देने का प्रयास करें। अपने बच्चे को मास्क को मार्क करें और उन्हें ये मास्क खुद पहनने और उतारने का अभ्यास कराएँ। लगाने से पहले अपने मास्क को, जो कि पुनः उपयोग करने वाला हो, धो लें या स्वच्छ करें। ये सुनिश्चित करें कि आपका मास्क गंदा नहीं है और किसी और अस्वच्छ सतह को नहीं छुआ है। यदि आपको अपने बच्चे के लिए नॉन मेडिकल मास्क नहीं मिल रहा है तो स्कूल को बताएँ, वे मास्क प्रदान करा देंगे। अब जानते हैं स्कूल प्रोग्रामों के बारे में। डे केयर को छोड़ के अधिकांश कम्युनिटी कार्यक्रम स्कूल में संचालित नहीं होंगे। स्कूल के बाद वाले कार्यक्रम स्कूल में नहीं चलाए जाएँगे। अन्य विकल्पों के लिए स्कूलों को और कम्युनिटी ग्रुप्स के साथ संपर्क करें। स्कूल में नाश्ता उपलब्ध नहीं कराया जाएगा। छात्रों को अपना नाश्ता खुद लाना होगा। दोपहर का भोजन अब कक्षा में ही दिया जाएगा। और अंत में सभी ताज़ा जानकारियाँ स्कूल द्वारा माता-पिता को भेज दी जाएँगी। यदि आपको इन्हें समझने के लिए किसी प्रकार की सहायता चाहिए तो कृपया स्कूल या कम्युनिटी सहायता केंद्र से संपर्क करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।